हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, गार्मेंट मेनिफेक्चरिंग में कितना प्रोफिट होता है, एक लोवर को बनाने में क्या कोश्ट आती है, और एक केजी में कितना लोवर बन देने से मैं बच रहा था, लेकिन लोगों की डिमांड भी, बहुत लोग मेरे से यही पूछते थे, कि भाई, प्रोफिट कितना हो जाता है, या एक केजी में आप कितना लोवर बना लेते हैं, मेरे बचने का रीजन इसलिए था, क्योंकि यह इसका एक्जेक्ट आंसर किसी के पास नहीं है, यह एक बिजनिस है, जो कि दोनों डारेक्शन में चलता है, प्रोफिट की तरफ भी चलता है, और लोज की तरफ भी चलता है, तो अगर आप सही तरीके से करते हैं, तो प्रोफिट की तरफ जाते हैं, और गलत तरीके से करते हैं, तो लोज की तरफ आते है तो यह जो बिजनिस होता है यह साप सिड़ी की तरह होता है जब तक आपको साप नहीं डसता तो आप उपर चले जाते हैं और बीच में आपको साप डसता है तो नीचे आ जाते हैं मैं ऐसा इसलिए कि रहा हूँ क्योंकि मैं प्रैक्टिकल नॉलिज पर डिपेंड हूँ इसलिए मैं इसका जवाब का आंतर देने से बच रहा था क्योंकि होता है हमारी इस वीडियो से कोई गरीब दूर बेठा हुआ उसको लगता है कि एक लाग रुपा कमाना बहुत आसान ह कोद पढ़ता है fill Ce ब है उसके बाद उसे पता चलता है यह तो यह जो है प्रस्टेबल बिजनीस नहीं है उसको बहुत सारी पार करेंगे उतना profit आपको होगा जिस step में आप फसेंगे उस step में आपका loss होगा इस वीडियो से उन लोगों को फाइदा पहुंचेगा जो garment manufacturing करने की करना चाहते हैं या जो कर रहे हैं उसमें कुछ सुधार कर सकते हैं जिससे कि आपका step clear हो जाए और आप उस होने वाले दोस उसको देगा जिसको सही तरीके से काम करना नहीं आता है तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आपना पहला step पहले step में मैं आपको बात करूंगा weather information weather information का कपड़े से क्या relation है यह सारा के सारा आपको example के सुरू बिल्कुल clearly समझ मा आ जाएगा मैं जैसा कि आप लोग जा एक बंदा मेरे पास आया और बोला कि मैताब भई एनेस का कपड़ा 46 रुपे पा गया है अगर आपके पास पैसा है तो आप सारा पैसा उसमें लगा दें क्योंकि यह 100% में के रहा हूँ 46 से उपर रहने वाला है फरवरी में 45 से उपर रहने वाला है 100% के रहा हूँ और अगर आपको कितना भी नीचे जाएगा 46 से रुपे से नीचे नहीं जाएगा तो आप ऐसा करें अगर आपका पास पैसा है तो सारा पैसा उसमे लगा दें मेरे पास पैसा नहीं था कोई बात नहीं लेकिन उस बंदे ने सो रोल सो रोल दिसंबर के महिने में खरीद लिये थे तो आप सोचेगा 46 रुपए कपड़ा मिला एनेस का दिसंबर में ठीक है दिसंबर के बाद जिसी जनवरी फरवरी आई कपड़े का रेट बढ़ता चला ग अप्रेल में और उपर हो गया यहां तक की देखने में आया 74 रुपीज तक एनेस का कपड़ा चला गया साथ साथ मार्किट में इतनी जादे डिमांड थी कि एक के एनेस के एनेस फेबरिक का एक भी लोगर उसके पास नहीं बचा यानि कि आप समझ सकते हैं कि उस बंदे न विदाउड सिलह के कमा लिया तो भाई आप देख सकते हैं केल्कुलेशन करके देख सकते हैं तो उस बाई ने 4,60,000 रुपया का माल खरीदा था और 7,40,000 रुपय में बेच के मार्किट से निकल गया और जो सिलह था उसका प्रोफिट अलग है यानि कि सोट सब्दों में कह प्रोफिट निकलने में भी कोई प्रसानी नहीं हुई इसे बोलते हैं गार्मेंट मेनिफेक्चरिंग का कड़वा सच या रियलिटी तो भाई आप देख सकते हैं मार्किट में उसने जो पैसा लगाया और पैसे को डबल किया और आसानी से निकल गया कोई टेंशन नहीं को अब देखो वेदर की खेल मौशम का खेल इसलिए मैं कह रहा था मौशम का खेल बहुत अच्छे से आपको आना चाहिए जैसे ही मार्च आया मार्च अफ्रेल चला एक और भाई है जो मैनिफेक्चरिंग स्टार्ट किया था मेरे पास आके सीखने के लिए बोला के भाई में थोड़ा से टाइम लगा उसके बाद मेरी एक वीडियो पहुंची रियो उसके पास पहुंची उसने वीडियो में देखा कि कपड़ा का रेट अठावन रुपे चल रहा है तो उसको जटका लगा उसने मीशे कोल किया बोला कि भाई मैं तो 74 रुपे बिला था आपके 58 रुपा गया मैंने उससे मालूम किया कि भाई तुन्हें कब लिया तो वो एक महीना पहले लिया था और धीरे धीरे सी रहा था मैनिफेक्टरिंग जादे बड़ी नहीं थी दो ललके रखके काम कर रहा है काम करता है तो तब तक उसकी आँख खुली तो 58 पर आ चुका था और मार्किट में वो जब बैशने के लिए निकल रहा था तो उसे रिजेक्शन फे रिजेक्शन फे रिजेक्शन फे रिजेक्शन फे रिजेक्शन फे रिजेक्शन फे एक महीने से वो भागता रहा लेकिन उसको सही रेट नहीं मिले मैंने उसको बोला कि भाई अगर प्र वो जो है अपना माल बेच भी नहीं पा रहा ठीक है अगर मैं उसका लोस की बात करूं तो पूरा पूरा लोस ही है यहां तक तो किया सकता हूं कि जो जितना कपड़ा लगाया था वो उतना मिल सकता है उसको लेकिन प्रोफिट गया तीन-चार महीन ने मेहनत कर रहा है उसे प पैसे निकानने के लिए दर-दर भटक रहा है तो यह चीजे डिपेंड करेगी मौसं पे अब जिपकी बात को खतम करते हैं सिर्फ आपको एक ही राई देना चाहूंगा इसकी इंफोर्मेशन अगर है मार्किट में कपड़ा कौन सा चलता है कौन से कपड़े की कब बनाया और आराम के साथ उसको निकाल दिया तो पहला इस्टेप आपको किलेर हो चुका है इसी तरीके से मैंने और बहुत सारे स्टेप बनाए है उनका मैं डिसकस दूसरी वीडियो में करूंगा लेकिन थोड़ इसी समरी दे देता हूं जिससे आप लोगों का कपड़ा देने वाले भरे पड़े हैं तीसरे स्टेप में आपको बताऊंगा आपको टैलेंट और नोलीज होनी चाहिए कि आप कौन सा डिजाइन काटें चौते स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कारीगर या लेबर को हैंडिल कैसे करें क्योंकि ये भी आप लोगों से ले लेते हैं और काफी ज्यादा बड़ा अमाउंट हो जाता है उससे अगले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा अपना ब्रांड कैसे बनाए और दूसरों का ब्रांड बनाने के क्या के नुक्सान है क्योंकि आप दूसरों का ब्रांड बनाके काम करते हैं और आपको लोस ह होता है अगले स्टेप में आपको बताऊंगा आप पैसे का रोटेशन कैसे करें यानि कि आप ने कपड़ा बना लिया आप सोचने की रिड बढ़ेगा उसको कि तरीके से रोटेशन करें क्यों कि एक लंबा प्रोसेस आप कपड़ा लाए कटवाया सिलवाया पेकिंग कराई धागा कटिंग किया, उसका फोटोग्राफी की, उसके बाद कहीं जाके मार्केट में भी निकालते हैं, तो वो बहुत एक लंबा प्रोसेस हो जाता है, उसको आप जल्दी से जल्दी कैसे रोटेट करें, जिससे कि आप दुबारा से वो काम कर पाएं, उसके अगले स्टेप म मैं कनकुलूजन दूँगा कि गार्मेंट मेनिफेक्चरिंग में आप कितना प्रोफिट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें अमाउंट डबल से भी जादा, डबल, ट्रिपल अमाउंट हो जाता है, जैसे कि मैं पहले स्टेप में ही बता चुका हूँ, एक बंदे ने लगा है, वीडियो को चाहिए, thank you so much.